Hello students, today I am going to start a new chapter of class 11 Sociology, chapter 7, Social Change and Social Order in Rural and Urban Society, Part 2. तो अब हम बात कर रहे थे टेक्नोलॉजी और इकोनॉमिक चेंजेस के। तो देखो टेक्नोलॉजी और इकोनॉमिक चेंजेस रिस्पॉन्सिबल थे for the changing of environment. तो हमने ये भी देखा हमेशा सोशल अफेक्ट की पर्यावरण में एक तरीके का सहयोग हुआ, समाज में परिवर्तन आया, तकनीकी समाज में कई प्रकार के प्रभावित करा। तो देखो हमारे यहाँ प्रकृति ने भी एक तरीके से विभिन्न नियंत्रण लिया, अनुरूप ढाला, तो बाज़ार और शक्तिशाली होते गए। प्राकृतिक कारखाने जैसे सुनामी अथवा तेल की खोज में प्रभावी हो सकता है। तो सामाजिक परिवर्तन बहुत ही अलग थे, दृष्टिकोण इनका बहुत अलग था, क्रांति थी, social change थे, टेक्नोलॉजिकल चेंजेस थे इसके आगे। तो industrial revolution had carried out a new era. तो जो भी हम समाज में रखते हैं नए चेहरे या हम शक्तियों की खोज करते हैं, मनुष्य के मुकाबले नई चीज़ें लेके आते हैं, तो हमने बहुत सारे इंस्टेंसेस देखे हैं और जाना है कि technology plays a major role किसी भी चीज़ को बढ़ाने के लिए। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन भी हमने देखा है, discovery of steam power engine देखा है। तो ये भी एक नए सोर्सेज ऑफ एनर्जी हैं जो कि स्ट्रॉन्गर हैं, एनिमल ह्यूमन बींग्स में केपेबल हैं, कंटिन्यूअस हैं, ऑपरेशन है। तो जब हमने हैरिस मोड पे देखा है ट्रांसपोर्ट, चाहे वो स्टीम इंजन हो, रेलवे हो, इकोनॉमी हो, जोग्राफी हो, तो हर चीज़ का निर्माण होता रहा है। तो expansion of industry is an important part. Industry had been expanded to their will. और हम जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन देखते हैं तो उस समय कोल आयन आ गए थे, कैनाल्स डेवलप होने लगे थे, रेलवे डेवलप हुआ, स्टीम इंजन हुआ, वैक्सीन्स डेवलप हुई। तो हर तरीके का ह्यूमन बीइंग्स अब स्ट्रॉन्गर हो गए थे एनिमल से, केपेबल थे कंटिन्यूस ऑपरेशन करने के लिए। न्यू मोड्स आ गए थे, न्यू डायनामिक चेंजेस आ गए थे, नए रास्ते, समुद्री रास्ते ढूंढ लिए थे, वॉयजेस आ गए थे, ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर बढ़ गया था, बोट के चैनल से, समुद्री रूट से या नहीं तो रेलवे रूट से या रास्तों से यहाँ पर लोग निकलने लगे थे। तो ये भी एक बहुत बड़ा एक चेंज था ड्रास्टिक, जो कि इस रेवोल्यूशन में हमने देखा है। नए नए बड़े बड़े जहाज़ों का निर्माण हो गया था, ट्रेडिंग होने लगी थी अमेरिका की एशिया के साथ सारे कॉन्टिनेंट में, सी वायजेस बनने लगे थे, कल्चरल सोशल इकोनॉमिक डायमेंशंस आ गए थे society के।
तो ये एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंस था, बहुत बड़ा इन्वेंशन था स्टीम पावर में और ये सोशल चेंजेस टेक्नोलॉजिकल चेंजेस के आगे बढ़ते गए डिस्कवरी में। तो जो भी एक तरीके का इन्वेंशन था, ये एक तरीके का हिस्टोरिकल इवेंट था। चाहे हम कहें गन पाउडर या हम कहें राइटिंग ऑफ पेपर्स इस समय स्टार्ट हुए थे, नए सिग्निफिकेंस हुए थे, पेपर प्रिंट रेवोल्यूशन आया था। तो <clears throat> ये भी इम्पोर्टेंट था, पेपर ने पूरा सब ड्रास्टिक चेंज कर दिया था, हर चीज़ यहाँ पर एक नए रूप में साबित हो गई थी। तो देखो ऐतिहासिक घटना में ऐतिहासिक घटनाएँ तो होती रहीं। तो देखो चीन में जैसे हिरोशिमा नागासाकी में बम गिरा दिया था, कागज़ की खोज हुई जिसका प्रभाव आज तक पड़ा है, आज तक <coughs> पेपर यूज़ हो रहा है। तो पश्चिमी यूरोप में देखो या आधुनिकरण में देखो, बारूद द्वारा युद्ध की टेक्निक्स देखो तो परिवर्तन हुआ है। कागज़ नए तरीके से बना और भारतीयों ने भी इस चीज़ में बहुत आगे बढ़े और समाज को बदलने के लिए रेवोल्यूशंस काम आए। जैसे हमारे यहाँ स्पिनिंग आया, वीविंग आया, हैंडलूम इंडस्ट्रीज़ आई, तो these were the basic segment. तो हमने बड़े पैमाने पे देखा, चाहे अगर गन्ने की भी फैक्ट्री आई हो नई, या चाय या कपास की खेती हुई हो, तो ये सब आगे बढ़ी हैं। और ये एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जिसको हम कहते हैं sugar cane, tea, cotton, coffee, ये डिमांड हुआ, इसमें बहुत लेबर की ज़रूरत हुई और ये डिमांड इस्टेब्लिश हुआ, स्लेवरी इस्टेब्लिश हुई, स्लेव ट्रेड बढ़ा अफ्रीका, यूरोप, अमेरिका में सेवनटीन से नाइनटीन सेंचुरी में, टी प्लांटेशन असम में बढ़ती गई, many parts of the world. तो ये चेंजेस, ये सब traditional change world trade organisation में आते रहे, इंडस्ट्रीज़ बढ़ती रही, ऑक्यूपेशन बढ़ती रही, जिसने पूरे समाज का नया दायित्व बढ़ा दिया था। अब हम देखते हैं पॉलिटिक्स मतलब राजनीति, कि आखिर क्या राजनीति हुई। तो देखो इतिहास में अगर हम देखें तो अभी हमने तीन चीज़ें पढ़ ली हैं, टेक्नोलॉजिकल, इन्वायरमेंटल, अब हम पढ़ रहे हैं पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल। तो इतिहास में हमने देखा है, देखो स्मरण हुआ है कि पुरानी विधियों में राजाओं ने, रानियों ने बहुत सारे सोशल चेंजेस करे, किंग्स, क्वींस। तो किंग क्वीन एक रिप्रेजेंटेटिव थे social political economic changes के society में, उन्होंने अपने रोल प्ले करे, रानी राजाओं ने राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक परिवर्तन किए। तो व्यक्ति समाज में अपनी भूमिका निभा सकता है, परंतु भूमिका निभाने के लिए उसको एक चीज़ का क्लियरेंस होना ज़रूरी है कि वो लोगों के लिए करें। तो उदाहरण में देखो, युद्ध तंत्र था, वेलफेयर ऑफ Society था, तो वो अपने समाज को बढ़ाए, अपनी टेक्निक्स को बढ़ाए, लेकिन देश हित के लिए। तो जो भी हमारे राजा रानी भी थे जिन्होंने कॉन्कर करा, लोगों दूसरे शासनों से बचाया, मुसलमानों से, मंगोल, तुर्क से बचाया, तो इनकी एक सभ्यता थी जो इनने अपने ट्रेडिशंस फॉलो करे थे, उन ट्रेडिशंस को जाना था और उसको आगे बढ़ाया। तो हिस्ट्री में जब मॉडर्न इंस्टेंसेस की देखते हैं तो यूनाइटेड स्टेट्स थे, जापान था, तो यहाँ पर भी मोनार्की किंगडम था। तो ये भी एक तरीके का मानव इतिहास में सबसे पहले नहीं देखा गया था। तो जब यूनाइटेड स्टेट का एक वार हुआ था जापान के साथ सेकेंड वर्ल्ड वार में, इन्होंने वेपन गिराया था, मास डिस्ट्रक्शन का बम गिरा दिया था, जिसको हम न्यूक्लियर बम के नाम से जानते हैं। तो <coughs> जापान पूरा हिल गया था, हिरोशिमा नागासाकी में जो बम गिराया था उससे सब मर गए थे और आज भी वो जगह पूरी बंजर पड़ी हुई है, वहाँ कोई जीव जंतु नहीं रहता, सब ख़त्म हो गया, वो जगह ही नष्ट हो गई है, वहाँ कभी भी डिस्ट्रक्शन हो सकता है, वहाँ इतनी एंजाइम्स और इतना उस एनर्जी का पावर है कि वो चीज़ कभी भी नष्ट हो सकती है, इसलिए वहाँ पर आज भी कोई नहीं रहता। तो ये जो मैसिव डिस्ट्रक्शन हुआ, जो कि Society ने इसका चेंज देखा, तो ये भी सही नहीं था। इसलिए बोला जाता है कि कभी भी बम या ऐसी चीज़ें नहीं गिराई जाए। अब तो यूनाइटेड नेशन ने ट्रीटी भी अलाइन करी है कि हम ऐसे विस्फोट के बाहर नहीं करेंगे। तो पूरा जापान बर्बाद हो गया था उस समय और जापान हार गया था। तो नाइनटीन सेवेंटीज़, नाइनटीन नाइनटीन में जापानियों ने नए एग्रीकल्चर, नई इंडस्ट्री सेक्टर्स खोले, जिसने पूरी दुनिया में वो बचा दिया था, यूरोप यूरोप यूनाइटेड स्टेट्स ने। तो बेसिकली ये था टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्शन ऑर्गेनाइजेशन। जैसे अगर हम माने स्टील हो या लोकोमोटिव्स हो, जिसको हम वाहन कहते हैं, या भारी टेक्निक्स हों जो कि एक तरीके का सेटबैक यूज़ कर रहे हो, तो Japanese technology management principles have encouraged. और ये एक स्पेस था, ये फोर डिकेड से हम देख रहे हैं इकोनॉमिक टेक्नोलॉजिकल चेंजेस जो कि वेलफेयर में आया है। तो हमने ये उभरने के लिए भी देखा है। देखो टेक्नोलॉजिकल जापान में आया, एक युद्ध तंत्र के तौर पर आया, तो ये आर्थिक और राजनीतिक क्षेत्र है जो कि अमेरिका में जिसने चुनौती दी। तो political change need not to be international, they have enormous social impact even at home. तो राजनीतिक परिवर्तन केवल अंतर्राष्ट्रीय नहीं हो सकता, बल्कि बहुत बड़ा सामाजिक स्तर पे देश पर भी निर्भर पड़ता है। तो अगर हम ये सोचें कि भारत स्वतंत्र है तो हम राजनीतिक पॉलिटिकल उससे स्वतंत्र है, ब्रिटिश रूल में नहीं है। पर हमारे यहाँ जब हमने मोर रिसेंट फाउंड करा कि नेपाली पीपल ने मोनार्की रिजेक्ट करी 2006 में, पॉलिटिकल सोशल चेंजेस लेके आए, वन पर्सन वन वोट का प्रिंसिपल लेके आए। तो पॉलिटिकल चेंजेस हम अभी से नहीं देख रहे, ये तो हम हिस्ट्री भर से देख रहे हैं कि एक व्यक्ति एक मत करेगा और ये सिद्धांत आगे रहेगा। लोग डेमोक्रेसी चाहते हैं, लोग पावर चाहते हैं, इलेक्शन मैंडेटरी बनाए जा रहे हैं, compulsory, so that they can carry out their work. तो जो भी संपूर्ण जनसंख्या है जो शामिल हो रहे हैं यहाँ पर लोग, तो आरंभ में ये वोट दे सकें, आगे अपनी राजनीति कर सकें। तो अमीर व्यक्ति अपने पास संपत्ति लेके आ रहा है और आगे इसका एग्जिस्टेंस बढ़ा रहा है। तो जब भी हम पॉपुलेशन के बारे में मिनॉरिटी सेक्शन के लिए देखें ओन प्रॉपर्टी, तो all women, man, lower caste के भी हैं। तो ये वर्कर्स आगे बढ़ रहे हैं, राइट टू वोट इनइक्वालिटी। तो अगर हम आज की कंट्री में देखें तो डेमोक्रेटिक इज़ रूल, लोकतंत्र एक रूल है, एक नॉर्म है, नॉर्म मतलब वैल्यू। तो ये एबॉलिश नहीं हो सकता। डेमोक्रेसी मीन्स इक्वालिटी। तो अब हम इनइक्वालिटी नहीं कर सकते या हम किंगडम्स के रूल नहीं। Democracy can be influenced by the decision of the government for the people, by the people and to the people. और इसको हम कहते हैं यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, जो कि एक पावरफुल नॉर्म है। ये एक प्रेशर है society का, एक गवर्नमेंट का, जिसमें गवर्नमेंट आगे अपने लेजिटिमेट गवर्नमेंट होती है, अपने रूल्स फ्लॉरिश करती है for the massive social change in its awakening. के डिस्कस करूँगी।